हलो एपिवान आज की जो रेसिपी है वो बहुत ही मज़े की बहुत ही चटपटी और जटपट बने जाने वाली है जिसका नाम है मसाला पाव ये रेसिपी बहुत ही कम इंग्रीडियंट्स और लिटरली सिर्फ 10 मिनिट्स में रेडी हो जाता है ये इतना टेस्टी होता है कि जब मैं एडिट कर रही थी वीडियो तो मेरे मुह में पानी आ रहा था ये मेरी फैमिली में सब को बहुत जादो पसंद है तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राय करें और मेरा वीडियो एंड तक देखे मैंने कुछ टिप्स दिये हैं ये रेसिपी परफेक्ट बनाने के तो फिर शुरू करते हैं यहास को ट्रांस्लूसेंट होने तक फ्राय करना है पूरा ब्राउन में करना है यहाँ पर थोड़ा कलर लाने के लिए आप कश्मीरी लाल मेज के यूज कर सकते हैं और थोड़ी जादा क्वांटिटी में यूज करना होगा यहाँ पर बनाने के लिए जादा कर दोग वाँ लादा सकते हैं इस स्टेज पे अगर अवेलिबल हो तो एक मीडियम साइज का उबला हुआ आलू मैश करके जाल सकते हैं इससे टेस्ट और जाधा बढ़ जाता है वैसे तो इस रेसिपी में पाव यूज करते हैं और यहां पे मैंने पाव ही यूज किया है पर अगर आपके पास और कोई बर्गर बन या इजन ब्रेद हो तो आप उसे भी यूज कर सकते हैं टेस्ट में जाधा फरक नहीं आएगा कर सकते हैं कर सकते हैं झाल झाल